नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का यूटूब चैनल एसकलेपियस अईरवेदा में दोस्तों आज के सेसन में हम चल्शा करेंगे बेसिक ओफ एडबलू पील के कोश्चन अंसर में सेसन टू की जैसा कि दोस्तों सेसन वन में आप लोग के द्वारा बहुत सारा रिस्पॉन्स मिला बहुत सारे लोगों ने कॉमेंट्स करके सही सही अंसर भी दिये तो next जो पार्ट बना है session 2, इस session 2 में आपको मिलेगा 5 सवाल इसमें भी और इनके भी answers आपको comment section में जाकर देने हैं इसके अलावा जैसा कि हमने पिछले वीडियो में बताया था कि session 1 का answer है वो session 2 में मिलेगा मतलब next video में इस video के end में जो भी हम video 1 में पूछे थे उन सारे questions का answer end में बताया गया है तो आएए दोस्तों स्टार्ट करते हैं basic of AWPL के session 2 की जिसमें आपके सामने रहेंगे 5 questions और उन 5 questions को आप उसका answer comment section में जाकर दे सकते हैं तो आएए start करते हैं question answer के session 2 को और इस session का पहला question है Slim Dog Powder AWPL के किस category का product है जसा कि आप सभी लोग जानते हैं दोस्तों कि AWPL जो है 5 category के products को बनाती है अब आपको बताना ये है कि Slim Dog Powder AWPL के किस category का product है तो इस answer को आप comment section में जरू डालें next हमारा question है AWPL company में कूल कितने level है जैसे आपको targets मिलते हैं उसमें आपको level complete करना होता है उसमें आपको matching मिलता है उसका promotion मिलता है level complete करने पे तो दोस्तों आपको बताना है कि AWPL में कूल कितने level है इस session का हमारा अगला सवाल है AWPL company में जब आप distributor बनते हैं तो आपकी distributor की कितनी category है जी हाँ दोस्तों इस सवाल को फिर से सुनें AWPL company में distributor की कितनी category है ये आपको बताना है comment section में I hope इस सवाल का जवाब आप सभी लोग दे सकते हैं because ये बहुत ही easy सवाल है क्योंकि आप सबसे पहले AWPL company के distributor बनते हैं और जब आप business start करते हैं तभी आपका पता हो जाना चाहिए कि आप AWPL के किस category के distributor हैं दोस्तों फटाफट इस सवाल के जवाब को comment section में जरू डालें next सवाल है AWPL में शुरुआत की label complete होने पर चाहे वह ब्रॉंज हो चाहे silver हो चाहे gold हो ये label complete हो जाने के बाद आपको कितने SP का रीपर्चेज करना होता है मन्स ओ री परचेज आता है लेबल होने के बाद दोस्तों आपको यह ayar करना होता है meaningful कितने SP का रीपर्चेज करना होता है और दोस्तों इस सेसं का आखरी इस वाल है क्या AWPL कमपनी के प्रोड़क्ट जो भी हरबल प्रोड़क्ट अरवेदिक प्रोड़क्ट ये बनाती है कमपनी उसको आयूश मंत्राले द्वारा सर्टिफिकेट मिला है या नहीं मिला है इसको आपको कॉमेंट सेशन में हाँ और ना में जवाब देना है तो दोस्तों ये था आप का पांच कोशन्स जिनको आपको कॉमेंट सेक्षन में इसके अंसर को लिखने है अब हम बात करते हैं पिछले वीडियो का जो भी कोशन्स था उसके अंसर के बारे में तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो सेशन वन का उत्तर है ये पाहला कोशन जो की हेड़ आफिस क दौर्का में है दूसरा कोशन कितने कर टेगरी का ये प्रोड़क्ट बनाती है उसके बारे में था ये पांच के टेग्री के प्रोड़क्ट को बनाती है, तिसरा वा सवाल था कि ऐस्पी का क्या होता है एडबलु पीזה में तो SP का full form होता है sales point उसके बाद next question था चौथा number की AWPL की website क्या है तो www.asclepiuswellness.com है इसके बाद next question है कि AWPL की स्थापना कब हुई थी तो पाचवा और आखरी question का answer है कि 2014 में AWPL company की स्थापना की गई थी तो I hope दोस्तों आपको पिछले वीडियो के सारे answers मिल गये हैं और जिनों ने इस questions के answer दिये थे उनलों को बहुत बहुत धन्यवाद और next जो हमने अभी questions किये हैं इस वीडियो में प्लीज इसके भी answer देने की कुशिस किजिए धीरे धीरे आप देखिएगा कि इस वीडियो को complete करते करते आप में बहुत सारे skills develop हो जाएंगे बहुत सारे ऐसे questions होंगे जो आपको अगर नहीं भी आ रहा होंगे वो भी complete हो जाएंगे क्योंकि हमारे इस वीडियो का यही धे है एंड लास्ट दोस्तों मैं यहीं काना चाहूँआ कि यदि आपको वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक किजिए वीडियो को शेर किजिए और जो लोग इस चैनल में नए हैं वो प्लीज चैनल को सब्स झाल